Hello students, welcome back in Goodwill Educare. तो कैसे हैं आप लोग? अच्छे हैं? चलिए अच्छे हैं तो बहुत अच्छा, मैं भी अच्छा हूं। बच्चे पिछले क्लास हम लोग क्या डिस्कस किए थे? Accounting equation, ठीक ना? तो आज भी हम लोग वही डिस्कस करेंगे, accounting equation. पिछले क्लास में मैंने आपको बताया था, थोड़ा सा समरी कर दूं कि accounting equation जो होता है इसका इक्वेशन क्या है? A equal to L plus C, मतलब बिजनेस का जो एसेट्स होगा वो बिजनेस के लाइबिलिटीज और कैपिटल के सम के बराबर होता है। A equal to L plus C, कि बिजनेस के जो एसेट्स हैं वो लाइबिलिटीज और कैपिटल के सम के बराबर होता है, ठीक है, ओके। इसके बाद हमने पिछले क्लास में बताया था कि कोई भी ट्रांजैक्शन जो होगा उसका दो इंपैक्ट होगा, या तो असेट्स लाइबिलिटीज पे, या असेट्स कैपिटल पे, या एक एसेट से दूसरे एसेट्स पे, या लाइबिलिटीज लाइबिलिटीज में, या लाइबिलिटीज कैपिटल में। तो पिछले क्लास में हमने वो डिस्कस कर लिया था कि ट्रांजैक्शन दो तरह के होते हैं, एक ऐसा ट्रांजैक्शन जो दो आइटम को अफेक्ट करता है और एक दो से ज्यादा को अफेक्ट करता है, वो हमने क-, पिछले क्लास में डिस्कस कर लिया था। मैंने पिछले क्लास में rules of accounting equation at glance में 10 पॉइंट लगभग बता चुके थे हम आपको। अभी हम एक बार उसको रिकॉल करते हुए आगे बढ़ेंगे। चलिए देखिए, rules of accounting equation at a glance, मतलब कि आज हम डिस्कस करेंगे कि जो accounting equation है इसमें ओवरऑल जो ट्रांजैक्शन आते हैं उसका रूल क्या है कि सर इस ट्रांजैक्शन से किस किस चीजों पे इंपैक्ट पड़ता है, क्या बढ़ेगा क्या घटेगा। देखो जो ट्रांजैक्शन हम इधर लिखे हैं यही ट्रांजैक्शन आपको क्वेश्चन में आता है और उस समय भी आपको पहले आइडेंटिफाई करना पड़ता है कि गिवन ट्रांजैक्शन से क्या बढ़ेगा और क्या घटेगा, ये आपको समझना होता है। चलिए तो आप मेरे साथ बने रहिए और पेन और पेपर ले लीजिए और मेरे साथ साथ आप भी लिखना शुरू करिए। Rules of accounting equation at a glance.
चलिए सबसे पहला पॉइंट है बच्चे, कैपिटल बॉट इन कैश। कभी भी अगर बिजनेस का ओनर कैपिटल कैश में लाएगा तो आपको जब ओनर कैपिटल कैश में लाएगा तो बिजनेस में कैश आएगा, तो कैश बढ़ेगा, असेट्स में कैश बढ़ेगा और दूसरे तरफ ओनर का कैपिटल बढ़ेगा। असेट्स में कैश बढ़ेगा, दूसरे तरफ कैपिटल बढ़ेगा। जब कैपिटल कैश में लाया जाएगा तो एसेट्स में किस असेट्स पे इंपैक्ट पड़ेगा? कैश पे, कि कैश बढ़ेगा, कैश इंक्रीज करेगा और इधर कैपिटल बढ़ेगा। जब कोई भी पर्सन, कोई भी ओनर कैश में, कोई भी ओनर कैपिटल कैश में लाया तो बिजनेस में कैश बढ़ेगा, असेट्स में कैश बढ़ेगा और लाइव इधर उनका कैपिटल बढ़ेगा। ठीक है। दूसरा है ड्रॉइंग। ड्रॉइंग क्या होता है बच्चे? जब ओनर पर्सनल यूज के लिए बिजनेस से कैश या गुड्स विड्रॉ करता है उसे ड्रॉइंग कहते हैं, और ड्रॉइंग करने से कैपिटल कम होता है। तो ड्रॉइंग, अगर ओनर ड्रॉइंग करेगा किसका? कैश का, तो कहोगे सर इससे बिजनेस में कैश क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। ठीक है। और ड्रॉइंग करने से कैपिटल भी कम होता है, कैपिटल कम हो जाएगा। ठीक है। अगर कभी भी आपको पर्सनल यूज के लिए ओनर कैश विड्रॉ किया तो बिजनेस में असेट्स में कैश कम होगा और कैपिटल कम होगा लायबिलिटी साइड में। इसके बाद अगर ओनर पर्सनल यूज के लिए गुड्स विड्रॉ करता है तो गुड्स जब विड्रॉ करेगा तो स्टॉक कम हो जाएगा, गुड्स जब विड्रॉ करेगा तो स्टॉक कम हो जाएगा और कैपिटल भी कम हो जाएगा। ठीक ना। जब ओनर पर्सनल यूज के लिए गुड्स विड्रॉ करेगा तो स्टॉक भी कम हो जाएगा, कैपिटल भी कम हो जाएगा। Next, fixed assets purchase. Fixed assets purchase, जब भी कभी ओनर फिक्स्ड असेट्स परचेज करेगा, not for personal use, for business use, business ने फिक्स्ड असेट्स परचेज किया तो अगर कैश में परचेज किया तो कैश कम होगा और जो असेट्स खरीदेगा फिक्स्ड एसेट्स में वो फिक्स्ड एसेट्स क्या होगा? बढ़ेगा। देखो अगर एसेट्स कैश में खरीदा गया तो कैश घटेगा और एसेट्स बढ़ेगा। यहां पे एसेट्स में लैंड, बिल्डिंग, प्लांट, मशीनरी कुछ भी हो सकता है, जो एसेट्स खरीदा वो एसेट्स बढ़ेगा और कैश घटेगा। अगर उधार में खरीदा गया है तो फिक्स्ड एसेट्स तो बढ़ेगा, फिक्स्ड एसेट्स बढ़ेगा और जिससे उधार खरीदते हैं उसको क्रेडिटर कहते हैं, क्रेडिटर भी बढ़ेगा, क्रेडिटर भी बढ़ेगा। ठीक है। नेक्स्ट, गुड्स परचेज फॉर कैश, अगर गुड्स कैश में खरीद खरीदे हैं तो गुड्स कैश में खरीदे हैं तो कहोगे सर कैश माइनस होगा और स्टॉक प्लस होगा। गुड्स अगर कैश में खरीदे हैं तो कैश घटेगा और स्टॉक बढ़ेगा। अगर गुड्स क्रेडिट में खरीदे हैं तो स्टॉक तो बढ़ेगा और जिससे उधार खरीदते हैं, जिससे उधार खरीदते हैं उसको क्या बोलते हैं? क्रेडिटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्रेडिटर। तो क्रेडिटर बढ़ेगा। ठीक है। नेक्स्ट है पेमेंट टू क्रेडिटर। क्रेडिटर को पे कर दिए पैसा, तो क्रेडिटर को पे कर दिए तो पे करने से अपना कैश क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। और क्रेडिटर अपना लाइबिलिटी है, लाइबिलिटी भी क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए, एक बार रिकॉल कर दे। You want to take a screenshot, you can take. चलिए देखिए, कैपिटल बॉट इन कैश, जब भी कोई ओनर कैपिटल कैश के फॉर्म में लाएगा तो बिजनेस में कैश बढ़ेगा और दूसरे तरफ उसका कैपिटल बढ़ेगा। अगर यहीं पे कैपिटल असेट्स के फॉर्म में लाता तो जो असेट्स लाता वो एसेट्स बढ़ता और उधर कैपिटल बढ़ता। दोनों के फॉर्म में लाया कैश एंड कैपिटल तो कैश बढ़ेगा, असेट्स बढ़ेगा और कैपिटल बढ़ेगा। बट यहाँ पे कैपिटल है, कैश के फॉर्म में लाया गया है, कैश बढ़ेगा, कैपिटल बढ़ेगा। ड्राइंग, ड्राइंग आपको पता है कि पर्सनल यूज के लिए कुछ विड्रॉ किया जाता है उसे ड्राइंग कहते हैं। तो अगर कैश ओनर ने पर्सनल यूज के लिए विड्रॉ किया तो कैश घटेगा, कैपिटल घटेगा। अगर गुड्स पर्सनल यूज के लिए विड्रॉ किया तो स्टॉक घटेगा, कैपिटल घटेगा। फिक्स एसेट्स परचेज किया है बिजनेस, अगर कैश में खरीदा तो कैश घटा और फिक्स एसेट्स बढ़ा। अगर उधार में खरीदा है तो इसको सामने लिख दूं ताकि आप समझ पाएंगे। अगर उधार में खरीदा है तो फिक्स एसेट्स बढ़ा और क्रेडिटर बढ़ा, ठीक है। अगर गुड्स खरीदा गया कैश में तो कैश घटा, स्टॉक बढ़ा। गुड्स उधार में खरीदा गया है, स्टॉक बढ़ेगा, क्रेडिटर बढ़ेगा। पेमेंट कर दिए क्रेडिटर को, क्रेडिटर को पेमेंट कर दिए तो पेमेंट करने से कैश घटेगा और क्रेडिटर भी घटेगा। नोट कर लिए, ओके। नेक्स्ट, नेक्स्ट है सेल ऑफ गुड्स। गुड्स हम बेच रहे हैं, कॉस्ट 5000, सोल्ड फॉर कैश 6000, मतलब जिस गुड्स का कॉस्ट 5000 है उसको हमने 6000 में बेचा, 6000 में। कैसे बेचे हैं? कैश में। मतलब जिस गुड्स का कॉस्ट 5000 है हमने उसको 6000 में बेचा। तो कहोगे सर स्टॉक था 5000 का, आपने बेचा उसको 6000 में कैश में, तो आपका कैश बढ़ेगा 6000 से, ठीक है। स्टॉक था 5000 का, तो स्टॉक घटेगा 5000 से, ठीक है। स्टॉक माइनस होगा 5000 से, कैश बढ़ेगा 6000। और 1000 का आपको प्रॉफिट हुआ है तो उस प्रॉफिट के पोर्शन से कैपिटल बढ़ेगा 1000 से, ठीक है। जब हम 5000 वैल्यू का गुड्स 6000 में बेचे तो स्टॉक तो 5 कम हुआ, बेचे 6 में कैश में, तो कैश 6000 से बढ़ा, एक का प्रॉफिट से कैपिटल बढ़ेगा, प्रॉफिट होने से कैपिटल बढ़ेगा, ठीक है। जब भी प्रॉफिट होगा तो कैपिटल बढ़ेगा। नेक्स्ट, कॉस्ट 5000 sold to Ram on credit for 6000, मतलब जिस गुड्स का कॉस्ट 5000 था, जिस गुड्स का कॉस्ट 5000 था उसको मैंने राम को बेचा क्रेडिट, क्रेडिट में 6000 में। तो कहोगे सर आप बेच रहे हो तो स्टॉक घटेगा आपका कितने से, 5000 का, बट आपने उधार में बेचा है, जिसको उधार बेचते हैं उसको डेटर कहते हैं, डेटर बढ़ेगा 6000 से, 1000 से आपको फायदा हुआ, कैपिटल बढ़ेगा 1000 से, ठीक है। ये मैंने अलग-अलग कर दिया। नेक्स्ट है कॉस्ट 5000 सोल्ड फॉर कैश 4500, मतलब जिस गुड्स का कॉस्ट 5000 था उसको मैंने कैश में बेचा 4500 में, तो 5000 के स्टॉक को 4500 में बेचे तो स्टॉक घटेगा मेरा 5000 से, कैश में बेचे हैं 4500 में, कैश बढ़ेगा 4500 से, ठीक है। तो 5000 के स्टॉक को 4500 में बेचे हैं, 500 रुपए का नुकसान है, तो 500 से कैपिटल माइनस हो जाएगा। नोट कर लीजिए, ये प्रॉफिट वाला क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा कि जब 5000 के सामान को 6000 में बेचे हैं गुड्स को कैश में, तो कैश 6000 आया, स्टॉक 5000 घटा, एक का प्रॉफिट हुआ, कैपिटल बढ़ा। 5000 के सामान गुड्स को 6000 में बेचे क्रेडिट पे, तो स्टॉक 5000 से घटेगा, डेटर 6000 से बढ़ेगा, 1000 से कैपिटल बढ़ेगा। 5000 के गुड्स को 4500 में बेचे 4500 में कैश में, तो स्टॉक 5000 घटेगा, कैश 4500 घटेगा, बढ़ेगा। जैसे यहाँ पे 5000 के गुड्स को 4500 में बेचे हैं कैश में, तो स्टॉक घटेगा 5000 से, कैश आएगा 4500 और कैपिटल घटेगा बिकॉज ऑफ लॉस, क्योंकि हम लॉस में बेच रहे हैं तो कैपिटल घटेगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है cash receive from debtors. Debtors से कैश रिसीव हुआ, तो जब भी बच्चे डेटर्स से कैश अगर रिसीव हुआ आपको, तो आपके पास कैश आएगा, कैश बढ़ेगा और डेटर जो है आपका वो कम हो जाएगा।
डेटर आपका कम हो जाएगा। जब डेटर से कैश मिलेगा तो डेट, जैसे मान लो हमने किसी को पहले से गुड्स उधार में बेचा हुआ है, उससे हमको कैश मिल गया, पैसा आया, कैश बढ़ गया, अब मेरा उतने से डेटर वो कम हो जाएगा जितना पैसा दे देगा। बिल्स रिसीवेबल ड्रॉ किए डेटर के नाम पे, तो इस केस में क्या होगा, बिल्स रिसीवेबल बढ़ेगा असेट्स में और डेटर जो है वो लेस हो जाएगा। जैसे बिल्स रिसीवेबल क्या होता है, जैसे मान लो हमने किसी को गुड्स उधार में बेचा था, वो मेरा डेटर था, हमने पूछा भैया पैसा कब दोगे, उसने कहा सर दो महीने बाद देंगे। हम बोले ठीक है, दो महीने के, आ, के लिए आपके नाम पे एक बिल लिखते हैं, आप साइन करके दे दो कि you will make payment after two month. तो बोला ठीक है सर, तो दो महीने के लिए उसके नाम पे बिल लिखे, उसने साइन करके दे दिया, तो डेटर कम हो गया, जितने का वो बिल दिया एक्सेप्ट करके वो बिल रिसीवेबल मेरा एसेट्स बढ़ गया। ठीक है, next, bills payable accepted by creditor. जैसे देखो हमने डेटर के नाम पे बिल लिखा, डेटर एक्सेप्ट करके दे दिया, तो वो मेरे लिए बिल्स रिसीवेबल हुआ। ऐसे ही अगर मेरा क्रेडिटर मेरे नाम पे लिखे, हमने जिससे उधार खरीदा है वो क्रेडिटर हमसे पूछे पैसा कब दोगे, हमने कहा दो महीने बाद देंगे, तो क्रेडिटर मेरे नाम पे लिखे और हम एक्सेप्ट करके दे के हम पेमेंट कर देंगे, तो उसको बिल्स पेबल कहते हैं। तो वो मेरे लिए लाइबिलिटीज है। अगर क्रेडिटर के द्वारा लिखे गए बिल को हम एक्सेप्ट किए तो मेरा क्रेडिटर कम हो जाएगा और मेरे लिए बिल्स पेबल मेरा लाइबिलिटीज है वो बढ़ जाएगा। ठीक है, नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए। Okay, next, redemption of loan. Redemption मतलब होता है रीपेमेंट। रिडम्पशन का मतलब क्या होता है बच्चे? रीपेमेंट, रीपेमेंट ऑफ लोन। जब हम लोन को रीपे कर दिए तो लोन को रीपे अगर कैश में किए हैं, अगर कैश में किए हैं तो असेट्स में से कैश माइनस हो जाएगा और लोन मेरा लाइबिलिटीज में से क्या हो जाएगा, माइनस। अगर लोन हम कैश में रीपे किए हैं तो कैश घटेगा, लोन घटेगा। अगर लोन के बदले में हम किसी को शेयर दे दिए हैं तो, तो लोन तो कम हो जाएगा और शेयर मतलब कैपिटल का पार्ट कैपिटल बढ़ जाएगा। जैसे किसी को लोन का हम रीपेमेंट करते तो अगर हमने कैश में उसका लोन रीपे किया तो कैश घटेगा, लोन घटेगा। लोन के बदले में हमने अपने कंपनी का शेयर दे दिया तो लोन घटेगा और शेयर कैपिटल बढ़ेगा। नेक्स्ट, परचेज रिटर्न। बच्चे जो गुड्स हम एज अ बिजनेसमैन मैंने जो खरीदा था वो हम सप्लायर को वापस कर दिए। क्यों वापस करते हैं? किसी भी रीजन से, या तो गुड्स डिफेक्टिव निकल गया होगा, लेट आया होगा, सैंपल के अकॉर्डिंग नहीं होगा, बिकॉज ऑफ एनी रीजन। जब परचेज किया हुआ गुड्स हम वापस करते हैं उसको परचेज रिटर्न कहते हैं। जब परचेज किया हुआ गुड्स हम वापस करते हैं उसको परचेज रिटर्न कहते हैं। तो परचेज रिटर्न जो है जब हम करेंगे तो इससे हमारे बिजनेस में जो स्टॉक है वो माइनस हो जाएगा। जब हम किसी को परचेज रिटर्न करेंगे तो मेरा स्टॉक माइनस हो जाएगा और मेरा क्रेडिटर भी कम हो जाएगा, जितने वैल्यू का गुड्स हम उसको क्या करेंगे, वापस करेंगे। जब हम परचेज रिटर्न करेंगे तो मेरा स्टॉक घटेगा, क्रेडिटर घटेगा, ठीक है। अब एक्सपेंसेस और इनकम वाला जो ये पॉइंट है ये ध्यान से देखिएगा, क्योंकि इतना पॉइंट हमने 11 तक का पॉइंट हम ऑलरेडी Part 1 में भी डिस्कस किए हैं, बट आपको दोबारा हम समझा दिए ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस में अगर आपने सैलरी पे किया है, सैलरी पे किया है तो ध्यान दीजिएगा, सैलरी पेड आपके बिजनेस के लिए एक्सपेंस है, पे करोगे तो कैश घटेगा और सैलरी पेड जो है आपके लिए एक्सपेंस है, एक्सपेंस करने से कैपिटल भी घटेगा, एक्सपेंस करने से कैपिटल भी घटेगा। नेक्स्ट, जैसे सैलरी, देखो कोई भी एक्सपेंस पे करना, जैसे salary paid, commission paid, interest paid, rent paid pay करोगे तो कैश एक तरफ घटेगा और दूसरी बात एक्सपेंस के फिगर से कैपिटल भी घटेगा। दूसरा पॉइंट है salary outstanding. आउटस्टैंडिंग का मतलब होता है पे करना बाकी है, अभी पे नहीं किए, जैसे किसी सर्विस ले लिए हैं लेकिन अभी पे करना बाकी, जैसे आउटस्टैंडिंग का मतलब याद रखना अनपेड, आउटस्टैंडिंग मतलब अनपेड, पे करना बाकी है। इसी को ड्यू भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं? Due, D U E, due, unpaid को ही ड्यू। तो सैलरी ड्यू या सैलरी आउटस्टैंडिंग। तो सैलरी पे करना बाकी है, अभी पे नहीं किए तो कैश तो नहीं जाएगा, पे करना बाकी है तो क्या करेंगे, पे करना बाकी है तो लाइबिलिटी साइड में आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस प्लस कर देंगे और कैपिटल तो माइनस होगा ही होगा क्योंकि मैंने सर्विस लिया है, ठीक है। फिर सुनो, नॉर्मली सैलरी पे करोगे तो कैश घटेगा, कैपिटल घटेगा। सैलरी आउटस्टैंडिंग है, पे करना बाकी है, तो लाइबिलिटीज में, लाइबिलिटीज में याद रखना, लाइबिलिटीज में आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस बढ़ जाएगा और कैपिटल घटेगा। Salary prepaid, third point, salary prepaid अगर पहले पे कर दिए तो पहले पे कर दिए तो कैश घटेगा और प्रीपेड एक्सपेंस बढ़ेगा, प्रीपेड एक्सपेंस बढ़ेगा। अभी कैपिटल पे कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा क्योंकि मैंने पहले पे किया है। Salary paid include prepaid salary, salary paid में अगर प्रीपेड सैलरी इंक्लूड है तो उस केस में क्या होगा, प्रीपेड एक्सपेंसेस बढ़ेगा और कैपिटल भी बढ़ेगा। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, जल्दी बच्चे ध्यान नहीं देते पा-, दे पाते हैं इस पॉइंट पे। मैंने इंपॉर्टेंट लिख दिया यहाँ पे, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक बार फिर से समझ लीजिएगा बच्चे, जब भी कभी salary paid, rent paid, commission paid, interest paid रहे, ये एक्सपेंस है। एक्सपेंस पे करोगे तो कैश घटेगा, कैपिटल घटेगा। दूसरा है salary outstanding. आउटस्टैंडिंग का मतलब होता है पे करना बाकी है। जैसे मान लो salary outstanding तो सैलरी पे करना बाकी है, रेंट आउटस्टैंडिंग मतलब रेंट पे करना बाकी है। It means मैंने सर्विस तो लिया है बट पेमेंट नहीं किया है, right now that is unpaid. तो अनपेड वाले केस में क्या होगा, पे करना बाकी है, बाकी है तो मेरा लाइबिलिटीज है, लाइबिलिटीज में आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस बढ़ेगा और कैपिटल घटेगा। सर्विस जो ही लिए हो तो एक्रूअल कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग वो आपका एक्सपेंस बन गया है, तो कैपिटल घटेगा। सैलरी अगर प्रीपेड है, प्रीपेड मतलब किसी को पहले ही सैलरी हम क्या किए हैं, दे दिए हैं, अभी उससे सर्विस नहीं लिए, तो जब तक सर्विस नहीं लिए हैं तब तक वो मेरा एक्सपेंस नहीं है, बट हम पे तो किए हैं, हाँ पे किए तो कैश घटेगा और एसेट्स में प्रीपेड एक्सपेंस बढ़ेगा। ये एसेट साइड है ना, प्रीपेड एक्सपेंस बढ़ेगा। सैलरी जो पे कर दिया गया है उसमें हमको पता चला अरे इतना तो प्रीपेड है, तो प्रीपेड मेरा बढ़ गया और ऑलरेडी पे किए थे तो कैश कैपिटल घट गया था, कैपिटल घट गया था तो अब कैपिटल बढ़ा देंगे। नेक्स्ट इनकम, अगर इनकम कैश में आपने रिसीव किया है तो इनकम कैश में रिसीव किया तो कैश बढ़ेगा और आपका कैपिटल बढ़ेगा, क्योंकि जैसे एक्सपेंसेस से कैपिटल घटता है और इनकम से कैपिटल बढ़ता है। तो इनकम अगर कैश में रिसीव किए हैं तो कैश बढ़ेगा, कैपिटल बढ़ेगा। इंटरेस्ट एक्रूड मतलब कि हमने इंटरेस्ट अर्न तो किया बट अब अगर रिसीव नहीं किया उसको एक्रूड कहते हैं। जैसे एक्रूड इनकम क्या हुआ, जैसे मान लो दो महीने से हम आपको पढ़ा रहे हैं तो हम सर्विस तो दे रहे हैं लेकिन आपसे फी नहीं लिए हैं, तो हम सर्विस दे रहे हैं तो मैंने पैसा अर्न तो किया बट रिसीव नहीं किया है, accrued income, income earned but not received, income earned but not receive, accrued interest. तो अर्न किए बट रिसीव नहीं किए, तो एसेट्स में अक्रूड इनकम प्लस कर दीजिएगा और कैपिटल बढ़ा दीजिएगा, क्योंकि अर्न किए हैं तो कैपिटल बढ़ेगा, बट रिसीव करते तो कैश बढ़ता, रिसीव नहीं किए तो एसेट्स में एक्रूड इनकम बढ़ेगा। इंटरेस्ट रिसीव इन एडवांस, अगर किसी से कोई पैसा हम एडवांस में लिए हैं तो अभी वो मेरा इनकम नहीं, नहीं है, एडवांस लिए तो कैश तो बढ़ेगा और लाइबिलिटीज में एडवांस इनकम बढ़ेगा लाइबिलिटी में।
ठीक है, नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए। अगर कैश रिसीव किए हैं तो, अ, इनकम के रूप में कैश कैपिटल बढ़ेगा, इंटरेस्ट एक्रूड है मतलब मिलना बाकी है तो एक्रूड इनकम बढ़ेगा एसेट्स में और उधर कैपिटल बढ़ेगा। अगर किसी से कोई इनकम हम एडवांस में ले लिए, जैसे आपसे फी हम एडवांस ले लिए तो ये मेरा अभी इनकम नहीं है, लिए तो पैसा आया कैश बढ़ा, और ये मेरे लिए अभी लाइबिलिटी है, लाइबिलिटी में एडवांस इनकम लिखेंगे। हाँ, जो जो सर्विस देते जाएँगे वो इनकम बनते जाएगा, फिर लाइबिलिटीज घटते जाएगा, कैपिटल बढ़ते जाएगा, जैसे जैसे पढ़ाते चलेंगे। ठीक है, okay. Next, interest on capital, याद रखना इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का इंपैक्ट केवल कैपिटल पे पड़ता है, कैपिटल में ही प्लस कैपिटल में ही माइनस। जैसे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल 100 रुपया है तो कैपिटल में ही प्लस 100 फिर minus 100, net impact zero, net impact zero. क्यों ऐसा समझिएगा, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का ऐसे ही ट्रीटमेंट होगा। जैसे मान लो कि फर्म मतलब बिजनेस ओनर के कैपिटल पे इंटरेस्ट दे रहा है, फर्म ओनर कैपिटल पे इंटरेस्ट दे रहा है, तो वो इंटरेस्ट बिजनेस के लिए एक्सपेंस है, तो इसलिए कैपिटल घटा दिया। ठीक है, फिर ओनर को इंटरेस्ट मिल रहा है तो कैपिटल बढ़ा दिया। यहां पे इंटरेस्ट बिजनेस जो है ओनर कैपिटल पे कैश में नहीं देता है, नॉन कैश के फॉर्म में। जैसे ओनर को इंटरेस्ट देना है तो इंटरेस्ट बिजनेस के लिए एक्सपेंस है, कैपिटल घटा दिया। फिर ओनर को दिया इंटरेस्ट तो कैपिटल बढ़ा दिया, net impact zero, net impact zero. Interest on drawing में भी कैपिटल पे ही इंपैक्ट पड़ेगा, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग में भी ध्यान दीजिएगा, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का भी होगा, कैपिटल में प्लस 100 जितना अमाउंट हो, माइनस 100, नेट इंपैक्ट जीरो। यहां पे क्या होता है, ओनर ने जो ड्राइंग किया है बिजनेस उस पर इंटरेस्ट ले रहा है, तो बिजनेस के लिए इनकम है, इनकम से कैपिटल बढ़ता है, बढ़ा दिया। फिर ओनर से लिया तो उसका कैपिटल घटा दिया, कैपिटल में ही plus minus. Depreciation on fixed assets, बच्चे डेप्रीसिएशन क्या होता है कि decrease in, decrease in the value of fixed assets, मूल्य में कमी इसका हिंदी होता है। Decrease in the value of fixed assets due to gradual use, जब कोई भी फिक्स्ड एसेट्स लगातार हम यूज करते हैं तो यूज करने से उसका वैल्यू कम होता है, तो हम कहते हैं मेरा एसेट्स डेप्रीशिएट कर रहा है, हम कहते हैं मेरा एसेट्स डेप्रीशिएट कर रहा है। तो डेप्रीसिएशन ऑन फिक्स्ड एसेट्स जो रहेगा, जिस एसेट्स पे डेप्रीसिएशन चार्ज करेंगे उस फिक्स्ड एसेट्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, माइनस कर देंगे। और डेप्रीसिएशन एक्सपेंस है, इससे कैपिटल भी माइनस होगा। ये नॉन कैश एक्सपेंस है। कैसा एक्सपेंस है? नॉन कैश, याद रख लो डेप्रीसिएशन जो है वो नॉन कैश एक्सपेंस है, इसमें कभी भी कैश का आउटफ्लो नहीं होता है। ठीक है, डेप्रीसिएशन नॉन कैश एक्सपेंस है।
जैसे डेप्रिसिएशन अगर मशीन पे चार्ज किए तो मशीन में से माइनस करोगे, कैपिटल में से माइनस करोगे। लेट्स इमेजिन आपके पास मशीन है पचास हजार का और आपको पॉइंट में कहा गया है ten percent depreciation charge on machine, तो अच्छा पचास का मशीन है, दस परसेंट चार्ज करना है, पचास का दस परसेंट पाँच हजार हुआ, तो पाँच हजार मशीन में से घटा दोगे, पाँच हजार कैपिटल में से, मतलब जिस एसेट्स पे चार्ज करने के लिए कहेगा उस एसेट्स पे डेप्रिसिएशन इंपोज करना है आपको। नेक्स्ट है बैड डेप्ट। बच्चे बैड डेप्ट आपके लिए क्या है? जो पैसा डूब गया उसको बैड डेप्ट कहते हैं, जो पैसा डूब गया उसको बैड डेप्ट कहते हैं, जो पैसा डेटर से रिकवर नहीं हो पाएगा। तो डेटर से रिकवर नहीं हो पाएगा तो डेटर हमारा कम हो जाएगा और ये बैड डेप्ट हमारे लिए एक्सपेंस है, कैपिटल भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। बैड डेप्ट मतलब कि डेटर से अमाउंट रिकवर नहीं हो पाएगा, डेटर कम हो जाएगा और कैपिटल कम हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान दीजिएगा, यही 22 तक पॉइंट है। डिस्काउंट रिसीव, ये वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, इस-, इसमें जितने भी पॉइंट है सब इंपॉर्टेंट है। डिस्काउंट रिसीव, डिस्काउंट आपने रिसीव किया था, आप बच्चे डिस्काउंट कब रिसीव करोगे? जब आप किसी को पेमेंट करोगे, और किसी को कम पेमेंट करोगे, जल्दी पेमेंट करोगे तो आपको छूट मिलेगा, तो डिस्काउंट रिसीव। तो हम, हमें डिस्काउंट मिलता है जब हम अपने क्रेडिटर को पेमेंट करते हैं टाइम से पहले, तो वो हमको छूट देता है, वो मेरे डिस्काउंट रिसीव हुआ। आ, हम, हम अपने डेटर को छूट देते हैं, वो मेरे डिस्काउंट अलाउड हुआ। ठीक है, डिस्काउंट रिसीव इनकम है, डिस्काउंट अलाउड एक्सपेंस है। Discount receive paid, paid 1900 to creditor Ram in full settlement of his claim 2000। हमने, अ, क्रेडिटर राम को 1900 पे किया in full settlement of his claim 2000। तो देखो क्रेडिटर राम जो हमारा था 2000 का क्रेडिटर था, हमने उसको 1900 रुपया दिया और ये वर्ड ध्यान दो फुल सेटलमेंट, और बोले भैया हिसाब क्लियर कर दो, ठीक ना, हिसाब क्लियर कर दो। अगर केवल रहता कि हम 1900 रुपया दिए तो इस, इसका मतलब 2000 का क्रेडिटर को, तो इसका मतलब अभी 100 रुपया बाकी है, वी विल पे लेटर, बाद में पे करेंगे। बट 2000 के क्रेडिटर को हम 1900 रुपया दिए, अब बोले भैया हिसाब क्लियर कर दीजिए, फुल सेटलमेंट, हिसाब नो ड्यूज। तो कहोगे सर आपका क्रेडिटर था वो 2000 का, तो मतलब कि क्रेडिटर इसका मतलब वो पहले से था 2000 का, ध्यान दो, मतलब यहाँ पे हम लिख देते हैं कि पहले से वो मेरा 2000 क्रेडिटर था। अब हम उसको, हम अभी 1900 दिए हैं राइट नाउ, तो 1900 दिए हैं तो कैश घटेगा 1900 से, बट क्रेडिटर घटेगा 2000 से, ठीक है। 100 रुपया कम दिए हैं तो 100 रुपया कम दिए हैं तो कैपिटल क्या होगा, 100 रुपये से बढ़ेगा। फिर समझो, वो 2000 का मेरा पहले से क्रेडिटर है, 2000 क्रेडिटर को हम 1900 रुपया दिए और हिसाब क्लियर हो गया, तो कैश घटेगा 1900, क्रेडिटर घटेगा पूरे 2000 से, और कैपिटल 100 रुपया जो कम दिए वो मेरे फायदा है, कैपिटल बढ़ेगा। नेक्स्ट है डिस्काउंट अलाउड।
Receive 1900 from a debtor Ram in full settlement of 2000। Ram मेरा एक डेटर है पहले से, राम मेरा एक डेटर है पहले से 2000 का। राम से हमको 1900 रुपया मिला और हिसाब क्लियर हो गया, फुल सेटलमेंट। तो कहोगे सर राम से 1900 मिला तो आपके पास कैश 1900 रुपया आया, बट राम डेटर 2000 का कम हो गया और 100 रुपया आपको कम मिला है बिकॉज ऑफ फुल सेटलमेंट, तो इसकी बदले आपका कैपिटल 100 रुपये से कम हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया? फिर समझिए कि क्रेडिटर था मेरा 2000 का पहले, 18वां पॉइंट, उसको हमने 1900 रुपया दिया और हिसाब क्लियर हो गया, तो क्रेडिटर घटा 2000, कैश गया 1900, 100 रुपया कम दिए बिकॉज ऑफ फुल सेटलमेंट, तो फायदा हो गया, कैपिटल बढ़ गया। डेटर राम था हमारा 2000 का, उसने 1900 दिया, बोला भैया हिसाब क्लियर कर दीजिए, तो डेटर हो गया हमारा 2000 कम और 1900 आया कैश, कैश 1900 से बढ़ा, 100 से कैपिटल घट गया because of expense, discount allowed expense है। नेक्स्ट सेल्स रिटर्न, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, इसमें बहुत बच्चे गलती करते हैं, ध्यान दीजिएगा। Sales return, goods costing 300, goods costing 300 is sold for 400 is return. मतलब जो गुड्स का कॉस्ट 300 था, बेचा 400 में गया था, वो गुड्स रिटर्न हुआ। तो कहोगे सर जब बेचा गया था 300 का गुड्स 400 में, जब 300 का गुड्स 400 में बेचा गया था उस दिन स्टॉक घटा था 300 से पहले और डेटर बढ़ा था 400 से और 100 रुपया कैपिटल में प्लस हुआ था। ये गुड्स जब वापस आएगा जस्ट रिवर्स एंट्री हो जाएगा। स्टॉक तो आ रहा है 300 का, स्टॉक आ रहा है 300 का, तो स्टॉक बढ़ेगा सर 300 रुपया, बट डेटर जो है ये घटेगा 400 रुपया और 100 रुपया मेरा प्रॉफिट जो उस पे था पहले मैंने बढ़ा दिया था कैपिटल, अब घटा दिया। फिर समझिएगा, जो गुड्स हमने पहले अर्लियर 300 में बेचा था, 300 का गुड्स जो 400 में बेचा था वो गुड्स कस्टमर रिटर्न कर दिया। तो जब कस्टमर रिटर्न किया तो स्टॉक तो आया 300 का, वापस जितने में गया था उतना ही आया, बट डेटर जो बढ़ा हुआ था पहले से 400 का वो चा-, 400 से घट जाएगा, 100 रुपया जो कैपिटल बढ़ चुका था वो घट जाएगा। मतलब कभी भी सेल किया हुआ गुड्स वापस आएगा तो स्टॉक बढ़ेगा, डेटर घटेगा। आ-, अगर उस गुड्स पे प्रॉफिट में बेचे थे तो वापस आ जाएगा, तो मेरा प्रॉफिट तो कम हो जाएगा ना। बेचते वक्त प्रॉफिट हुआ था, आप अगर रिटर्न कर दोगे तो प्रॉफिट मेरा कम हो जाएगा ना। Yes sir. Next, interest on loan. बच्चे कभी भी अगर लोन पे इंटरेस्ट पे करोगे, कभी भी लोन पे इंटरेस्ट पे करोगे तो ध्यान रखना, अगर कुछ नहीं बोला है तो कैश में से माइनस करना, और यदि, यदि बोला है कि चेक से पेमेंट किए हैं तो बैंक से माइनस करना पेमेंट, ध्यान रखना एज पर सिचुएशन। लोन का इंटरेस्ट पे करोगे तो कैश से घटेगा, यदि बोला है कि चेक से पेमेंट किए तो कैश की जगह पे बैंक से घटाओगे, ठीक ना, कैश में नहीं घटाओगे। और लोन का इंटरेस्ट पे कर रहे हैं, इंटरेस्ट बिजनेस के लिए एक्सपेंस है, कैपिटल से घटेगा, ठीक है। लोन का इंटरेस्ट पे कर रहे हैं, इंटरेस्ट एक्सपेंस है, कैपिटल से घटेगा। यदि कहा है इंटरेस्ट ऑन लोन पेड तो कैश घटेगा, कैपिटल घटेगा, but interest on loan paid by cheque तो बैंक घटेगा, कैपिटल घटेगा, ठीक है। ओके, ये पॉइंट लास्ट पॉइंट जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से लिख लीजिए।
Paid interest on bank loan along with instalment. Loan का इंटरेस्ट पे किए हैं 2000, लोन का इंटरेस्ट पे किए हैं 2000 और इंस्टॉलमेंट पे किए हैं 10,000। कैसे? बैंक लोन, तो बैंक का लोन का पेमेंट चेक से ही होता है, ठीक ना, तो मतलब बैंक बैलेंस से होता है। तो लोन का इंटरेस्ट पे किए हैं, तो इंटरेस्ट पे किए हैं तो बैंक बैलेंस घटेगा कितना, दस दो हजार इंटरेस्ट से या दस हजार बैंक बैलेंस, मतलब लोन के इंस्टॉलमेंट से बैंक बैलेंस घटेगा 12,000 से, ठीक है। और लोन का अमाउंट उसमें है 10,000, तो बैंक लोन घटेगा 10,000 से और कैपिटल घटेगा आपका बच्चे 2,000 से जितना इंटरेस्ट है। फिर समझिएगा, समझा दे रहे हैं। Paid interest on bank loan, paid interest on bank loan with instalment. Bank loan हम पे किए इंस्टॉलमेंट के साथ, बैंक लोन पे किए इंस्टॉलमेंट के साथ, तो लोन इंस्टॉलमेंट के साथ पे किए 10,000 का इंस्टॉलमेंट, 2,000 का इंटरेस्ट, दस दो बारह हजार से बैंक बैलेंस घटा, 12,000 से बैंक बैलेंस घटा और बैंक लोन घटा 10,000 से और 2,000 से कैपिटल घटा, ठीक है। अब सुनिए बच्चे, ये टॉपिक मैंने आपको रिकॉल कर दिया। अब ऐसे कोई भी स्टूडेंट्स जो हमारे Goodwill Educare के ऑफलाइन सेंटर को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारे Goodwill Educare के ऑफलाइन सेंटर को ज्वाइन कीजिए। आपके सामने स्क्रीन पे नंबर दिख रहा है 8676080858 या 7743045542। आप इस नंबर पे कांटेक्ट करके Goodwill Educare के ऑफलाइन सेंटर को ज्वाइन कर सकते हैं। ऑफलाइन सेंटर का जो एड्रेस है वो है आपको B 30/74 Ravidas Gate beside Lanka Thana Varanasi। मतलब बनारस में आप लंका पे आएंगे तो रविदास गेट के पास आइएगा, रविदास गेट के अंदर एंट्री लेंगे, 100 मीटर अंदर जाके लंका थाना है और थाना के जस्ट बगल वाला बिल्डिंग जो है वो Goodwill Educare का ऑफलाइन सेंटर है। आप चाहें तो ऑफलाइन सेंटर पर एडमिशन ले सकते हैं, अभी कुछ सीट खाली है, आप ले सकते हैं एडमिशन। और आपको मैं बता दूं, Goodwill Educare एक प्योर commerce कोचिंग है। Goodwill Educare एक प्योर commerce कोचिंग है जहां पे केवल commerce की ही पढ़ाई होती है। 11th commerce, 12th commerce, CUET BCom, CUET MCom, BCom first second third year की रेगुलर क्लासेस चलते रहता है और मल्टीपल बैच अवेलेबल है। सुबह भी बैच अवेलेबल है, दोपहर में भी अवेलेबल है, शाम में भी अवेलेबल है। आप जब आएंगे उसी समय बैच अवेलेबल है, हर समय बैच चल रहा है सुबह से शाम तक। तो जो भी बच्चे आप एडमिशन लेना चाहते हैं आप हमारे ऑफलाइन सेंटर को ज्वाइन करिए। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब पे, अ, यूट्यूब चैनल को Subscribe नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे कि वीडियो अपलोड होते ही सबसे पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। Thank you, take care, bye bye.